अंतरा ने रुद्र को होटेल सहारा से निकलने पर मचबूर कर दिया था वहां से निकलते ही उसे अपने असिस्टेंट का कॉल आया था कि उनकी शौपिंग मॉल की कंस्ट्रक्शन साइट पर डिगिंग में पुरानी मूर्तिया मिली है रुद्र तुरंत वहां पर पहुच गया था उसकी असिस्टेंट ने उसे बताया था कि आर्केलोजी डिपार्टमेंट शायद और डिगिंग करके देखेंगे कि अंदर और तो मूर्तिया नहीं गड़ी है और इस प्रोसेस में चार-पाथ साल भी लग सकते हैं और ये भी हो सकता है कि वो लोग हमेशा के लिए ये जमीन सील करते रुद्र ने अपने असिस्टेंट को आर्केलोजी डिपार्टमेंट के हैट सुपरिंटेंडिंग आर्केलोजिस्ट से लंच या डिनर मिटिंग फिक्स करवाने के लिए ओडर दिया था आखिर में रुद्र ने कहा और हां कुछ एंटीक चीजें खरीद वालो हमारे पास वाली जमीन में हम भी एंटीक चीजें काड़ेंगे अब उन्हीं की सपान में उन्हें जवाब देंगे इतना बोलकर रुद्र वहां से निकल गया था और ओफिस चला गया था दोपहर में फिर से रुद्र के एसिस्टेंट का कॉल आया सर, हेट सुपरिंटेंडिंग आर्केयोलोजिस्ट मिस्टर कपिल दिवान से बात हो गई है वो आज डिनर पर मिल सकते हैं और उन्होंने पूछा है कि आप उन्हें कौन से रेस्टोरान में मिलने माले हैं रुद्र ने फोन पर अपने असिस्टेंट को जवाब दिया मिस्टर दिवान से कहो, उन्हें जो जगा पसंद हो, वहाँ पर हम डिनर करेंगे तुम उनसे पोच कर मुझे लोकेशन मैसेज कर देना इतना बोलकर रुद्र ने फोन काट दिया और फिर से अपने काब में लग गया कुछ देर में उसके फोन पर मैसेज आया मैसेज पढ़कर रुद्र चिड़ गया मैसेज में लिखा था कि हैड आर्खियोलोजिस्ट कपिल दिवान आज रात आट बजे होटेल सहारा के ड्रेस्टरॉंट में मिलेंगे द्रोव मन ही मन कपिल दिवान को कोस ने लगा कि उसे और कोई जगा नहीं मिली थी आज सुबा जब अंतरा ने रुद्र को किसी चूहे की तरह अपने रूम से भगाया था तब से होटेल सहारा से रुद्र को नफरत हो गई थी हाला कि अब उसके पास कोई चारा नहीं था क्योंकि उसने खुद ही कपिल दिवान को लोकेशन चुडने को कहा था आखिर में रुद्र ने खुद को ये कह कर मनाया कि उसे सिर्फ डिनर के लिए ही तो जाना है फिलहाल अपनी फीलिंग्स को साइड में रख कर उसे कपिल दिवान के साथ दोस्ती बनाना बहुत जरूरी था काम में कव वक्त बीद गया पता नहीं चला शाम होते ही रुद्र घर गया और तयार होकर होटेल सहारा के लिए निकला उसने गाड़ी वैले पारकिंग के लिए दी रुद्र होटेल सहारा के रेस्ट्राउन में पहले भी आया था इसलिए उसे किसी से पूछने की जरूरत नहीं थी वो सीधा रेस्ट्राउन्ट के अंतर गया रेस्ट्राउन्ट के स्टाफ ने पूछा कि रुद्र के साथ कितने लोग है रुद्र ने उसे बताया कि Golden Water Pavilion नाम का Private Room अल्रडी उसके लिए बुक किया गया है स्टाफ वाला आदमी रुद्र को उसके रूम तक पहुचाने साथ में गया Golden Water Pavilion Private Room कोरिडोर के एंड में था दर्वाजी पर पहुचते ही रुद्र को रूम के अंदर से आवास सुनाई थी अंदर कोई हस्ते हुई बोल रहा था क्यों बोरिंग लगेगा अरे भई इन सब रिसर्च करने में इंट्रेस्ट था तभी तो आरके लॉजिस्ट बने है वर्ना मोनेसिपलेटी में कोई क्लरक की नौकरी ही पकड़ लेते ये सुनकर रुद्र हैरान हो गया उसने होटेल स्टाफ से पूछा कि अंदर कितने लोग है स्टाफ वाले आदमी ने माफी मांगते हुए रुद्र को बताया कि उसके शिफ्ट अभी-भी शुरू हुई है और उसने सबसे पहले रुद्र को ही अटेंड किया है इसलिए पता नहीं कि अंदर कितने लोग हैं रुद्र ने अपना सरहा में हिलाया और स्टाफ को जाने के लिए कह दिया स्टाफ के जाने के बाद रुद्र ने रुम का दर्वाजा खोला कपिल दिवान की उम्र पचास के उपर के लग रही थी वो मोटा आदमी था रुद्र ने देखा कि कपिल के पास में तन्दी का पिता नीरज कश्य बैठा हुआ था कपिल और नीरज दोनों लगभग एक ही उम्र के लग रहे थे दोनों एक दूसरे के साथ हसते हुए बाते गर रहे थे उन दोनों की लेफ्ट साइट पर एक आदमी बैठा हुआ था जिसने सफेद रंग का मास्क पहना था वो आदमी मुस्कुराते हुए अपनी पास बैठी औरत की प्लेट में खाना पर उस रहा था और औरत के कान में कुछ कह रहा था उसकी बात सुनकर उस औरत की आखें चौड़ी हो गए और उसने बनावटी ढंक से मास्क वाले आदमी को घूसा मारा अंतरा ने कहा पहले आप अपनी बिजनस की बातों में ध्यान दो मैं खाना खा लूँगी आप फिक्र मत करो अंतरा को लगा था कि उसका कश्यप अंकल के साथ डिनर है इसलिए वो आई थी लेकिन यहां आकर पता चला कि हैड आर्कियोलाजिस्ट कपिल डिवान भी नीरच के साथ में है हाला कि मिस्टर शैडो को किसी की नहीं पड़ी थी उसे तो बस अंतरा को खाना खिलाने में इंट्रेस था ये सब हो रहा था तब अचानक रुद्र को अंदर आया देखकर अंतरा की चहरे से मुस्कुराहट गायब हो गई रुद्र ने उन लोगों को घूरा और फिर कपिल की तरफ देखकर मुस्कुराते होई कहा हलो मिस्टर दीवान मैं रुद्र अहुजा कपिल ने भी हस्ते हुए जवाब दिया आईए मिस्टर अहुजा आप ही का इंतिजार कर रहे थे बैठिए बैठिए रुद्र अपनी जगा पर बैठा कपिल ने आगे कहा दरसल आज इन लोगों से मेरी मीटिंग पहले से तै थी फिर आपने कहा कि आप भी मेरे साथ डिनर करना चाहते हैं और उपर से आप सब लोग रियल एस्टेट की दुनिया से हो तो मैंने सोचा क्यों ना सब का एक घटा ही डिनर हो जाए वैसे आप और मिस्टर कश्यप तो एक दूसरे को जानते ही होंगे ना रुद्र की आँखों में साफ नफरज्च लग रही थी लेकिन मिस्टर शैडो ने ऐसे बरताव किया जैसे उसने रुद्र को देखा ही ना हो जाहिर सी बात थी कि वो रुद्र को बिलकुल इज़त नहीं देना चाहता था अंतरा का भी ध्यान सिर्फ अपने खाने पर था वो भी ऐसे बरताव कर रही थी जैसे उसे इस बिजनस मीटिंग से कोई मतलब ही ना हो कुछ देव तक कोई कुछ बोला नहीं नीरज कश्यप को लगा कि अगर उसने कुछ नहीं कहा तो आकवर्डनेस और बढ़ जाएगी उसने कपिल की तरफ देख कर हस्ते हुए कहा देवान जी, मिस्टर अहुजा को कौन नहीं जानता इतनी कम उमर में इन्होंने अपने फैमली बिसनस को काफी आगे भढ़ाया है कभी-कभी तो मुझे लगता है, मिस्टर अहुजा कि आप से चार बातें सीखूँ ये कहकर नीरज ने अपना हाथ रुदर की तरफ भढ़ाया रुदर को नीरज के मुझे अपनी तारीफ सुनने में कोई इंट्रेस नहीं था लेकिन नीरज बुजोर्ग आदमी था और उपर सी कपिल दीवान भी सामने पैठा था इसलिए रुदर नीरज की इंसल्ट करके अपना इंप्रेशन खराब नहीं करना चाहता था आखिर में रुदर ने भी आगे भढ़कर नीरज से हाथ मिलाया और कहा इस बात का नीरज कुछ जवाब दे उसकी पहले कपिल बोल पड़ा नहीं नहीं मिस्टर अहुजा आप वाकई में काबिले तारीफ हैं मैं आपको पूरे आर्केलोजी डिपार्टमेंट की तरफ से थैंक्यू कहना चाहता हूँ आपके प्लोट से निकली हुई मूर्तियां काफी पुरानी है शायदी ऐसी कोई मूर्ति आज तक इंडिया में पाई गई होगी जल्दी इस बात का अनाॉंसमेंट होगा मैंने इसके बारे में दिल्ली भी इन्फॉर्म किया है उन लोगों ने भी आपके काम की सरहना की है वरना आज कल कौन पैसा कमाने का मौका छोड़कर देश हित के बारे में सोचता है आज की युवा पीडी के लिए आप एक मिसाल बन गए हो ये सुनकर ना चाहते हुए भी रुद्र को मुस्कुराना पड़ा मन में तो वो कपिल को गालियां दे रहा था आज सुबा ही तो वो मूर्तियां आर्केलोजी डिपार्टमेंट के हाथ लगी थी और कपिल ने इतनी जल्दी गवर्मेंट को इन्फॉर्म कर दिया था और जल्द ही निउस में भी आ जाने वाला था रुद्र को समझा गया कि कोई तो इस आग में घी डालने का काम कर रहा था रुद्र ने कपिल से नाटक करते हुए कहा कि ये तो उसका फर्स था ये सुनते ही कपिल ने गर्व से कहा क्या बात है सुना अपने मिस्टर कश्य ये हैं हमारे यंग अंट्रप्रणियर्स नीरच कपिल की बात से सहमत हुआ जाहिर सी बात थी कि नीरच पहले से ही खुश था कि अब रुद्र का शॉपिंग मॉल नहीं बनने वाला था लेकिन उसने इस बात का पूरा ध्यान रखा कि उसकी खुशी उसके चेहरे पर दिखना जाए रुद्र ने कहा मैं अंट्रप्रणियर्बात में हूँ पहले एक इंडियन हूँ और हर एक इंडियन का ये फर्ज है कि वो खुद से पहले देश के बारे में सोचे इतना कहकर रुद्र ने कपिल की तरफ देखते हुए कहा मिस्टर दिवान मैं सोच रहा था कि आप मेरे प्लॉट के आसपास की जमीन भी क्यों नहीं चेक करते हो सकता है कि आसपास की जमीन से भी कुश निकलाए ये सुनते ही नीरच के चेहरे से हसी गायब हो गई रुद्र की जमीन के पास में उसकी जमीन थी जिसे खरीदने में उसने भी करोणों रुपे खर्च किये थे रुद्र की बात का साफ मतलब था कि वो अपने साथ-साथ नीरच का प्रोजेक्ट भी बंद करवाना चाहता था मिस्टर शैडू और अंतरा भी चुप-चाप उन लोगों की बातें सुन रहे थे रुद्र की बात सुनकर कपिल भी सोच में पढ़ गया उसके चेहरे की हाव-भाव से लग रहा था कि वो रुद्र की बात से सहमत था कपिल ने कहा मिस्टर अहूजा की बात तो सही है क्या कहते हो मिस्टर कशिअप? आप कोपरेट करोगे ना? नीरच ने आक्वर्ड होकर जवाब दिया आरे दिवान जी मिस्टर अहूजा की जमीन से मेरी जमीन थोड़ी दूरी पर है अब ऐसा जरूरी तो नहीं है कि उनकी जमीन से मूर्तिया निकली तो मेरी जमीन से भी निकलेंगी खाम खाँ आपका वक्त बरबाद होगा नीरज की बात सुनकर रूद्र ने तुरंट टोका कि अभी थोड़ी देर पहले ही नीरज ये कह रहा था कि उसे रूद्र से चार बातें सीखनी चाहिए तो अब नीरज अपनी बातों से क्यों मुकर रहा है नीरज को समझा रहा था कि रूद्र जान बूच कर उसे फसा रहा है नीरज ने रूद्र से कहा मिस्टर अहूजा आप ऐसी बाते क्यों कर रहे हैं ये सुनकर रूद्र ने सीधा कह दिया मिस्टर कश्यप आप ज़ादा भूले बनने का नाटक ना करें आप और मैं दोनों जानते हैं कि मेरी जमीन में से ये मूर्थियां कैसे निकली है इतना बोलकर रूद्र ने मिस्टर शैडू और अंतरा की तरफ इशारा करते हुए आगे कहा इन दोनों को भी पता है कि ये सब कैसे हुआ है अगर मेरा प्रोजेक्ट रुख जाएगा तो मैं आपका प्रोजेक्ट भी चलने नहीं दूँगा ये सब बाते सुनकर कपिल को समझ नहीं आ रहा था कि ये दोनों बिजनसमेन उसके साथ क्या खेल खेल रहे थे लेकिन उसे ये जरूर समझ आ गया था कि रियल एस्टेट वर्ल्ड के दो महारत ही नीरज और रुदर की आपस में बिल्कुल नहीं बनती थी कपिल को लगा कि कहीं सब का साथ में डिनर प्लान करके उसने कोई गलती तो नहीं कर दी जो भी हो फिलहाल माहौल कपिल को ही ठंडा करना था उसने आगे की बात रोकते हुए कहा आरे भाई शान्त हो जाएए हम यहाँ डिनर करने आए हैं पहले खाना खाते हैं बात ही तो बात में होती रहेंगी कपिल की बात सुनकर नीरज ने तो कुछ नहीं कहा लेकिन रुदर काफी गुस्से में था वो नीरज को इतनी आसानी से नहीं छोड़ना चाहता था आज कपिल दिवान के सामने रुदर नीरज की इज़ट मिट्टी में मिलाना चाहता था उसने कहा मुझे तो तब से दाल में कुछ काला लग रहा है जब से मिस्टर कश्यप ने वो जमीन खरी दी है कोई इतना भी दिलदार कैसे हो सकता है कि इतना बड़ा प्लॉट आधे दाम में बेचे आपको एक गलत काम तो नहीं कर रहे हो ना मिस्टर कश्यप ये सुनकर अब नीरज को भी गुसा आने लगा उसने कह दिया कि भले ही वो जमीन उसे आधे दाम में मिली थी लेकिन ऐसी डील क्यों हुई थी इस बारे में ना रुद्र को पूछने का हक है ना नीरज को कोई सफाई देने की ज़रूरत है इसकी जवाब में रुद्र ने कहा आपको बिल्कुल सफाई देने की ज़रूरत नहीं है लेकिन अगर गवर्मेंट की प्रॉपर्टी पर कबजा हो रहा है तो एक रिस्पॉंसिबल सिटिजन होने के नाते मुझे इस मुद्दे पर सवाल उठाने का पूरा हक है तो बताईए मिस्टर कश्यप आपने किस से ये जमीन खरी दी थी कमसे का मा पुराने ओनर का नाम तो बता ही सकते है नीरज को समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या जबाब थे वो जमीन मैंने बेची थी अब तक जो बैठे मिस्टर शैडो ने धीरे से ये कहा सबने एक साथ उसकी तरफ देखा मिस्टर शैडो ने अंतरा की प्लेट में सालिट परोस्ते हुए कहा वो जमीन मैंने पांच साल पहले घरे दी थी अगर मिस्टर अहूजा को मेरी बात पर यकीन नहीं है तो सब रिजिस्ट्रार आफिस जाकर पता कर सकते है मिस्टर शैडो ने एक दम शांती से ये कहा था उसका लहजा रुद्र के गुस्से लहजे से बिलकुल उल्टा था थोड़ी देर के लिए रुद्र भी चौग गया था तुमने मिस्टर कश्चप को ये जमीन बेची थी? बिलकुल अंतरा के लिए तुमने अपना तीन सो करोड का नुक्सान कर लिया? मिस्टर शैडो ने जवाब दिया कि अंतरा उसकी गर्फ्रेंड है और नीरच कश्चप के परिवार ने हमेशा अंतरा को अच्छे से ट्रीट किया है इसलिए वो बस नीरच कश्चप को इस बात का बदला चुका रहा था ये सुनका रुद्र काफी देर तक कुछ सोचता रहा और फिर उसने मिस्टर शैडो से पोच्छा अखर तुम कौन हो? क्या मिस्टर शैडो अपने बारे में बताएगा? क्या मिस्टर शैडो के रहसे से परदा उठने वाला था? ये डिनर शांती से खत्म हो पाएगा?